Welcome साथियों, devbhoomi education point पर आपका स्वागत है एक बार फिर से। दोस्तों, जैसे कि आपको पता था फॉरेस्टर का यानी कि वन दरोगा का syllabus मैंने आपसे पूछा था कि आपको चाहिए या नहीं चाहिए, तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे मैंने ये syllabus आप लोगों के लिए तैयार किया है। तो यहाँ पर ये मतलब बाईलिंगुअल आपके लिए बनाया है, जिसमें आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये syllabus आपको देखने को मिलेगा इस वीडियो में। तो पूरे वीडियो में मेरे साथ बने रहना, और आने वाले समय में एग्जाम है तो syllabus के अकॉर्डिंग आप अगर एग्जाम की तैयारी करेंगे तो वो बहुत ही इफेक्टिव होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें पूरा syllabus आप देखिए क्या-क्या आने वाला है और किस तरीके से पूरा इंग्लिश और हिंदी दोनों को ध्यान में रखते हुए हमने syllabus यहाँ पर बनाया है। देखिए, सबसे पहला जो टॉपिक है वो बायोलॉजी का टॉपिक है, तो इसके अंतर्गत आपको देखिए फूड से पढ़ना है। और आपको बता दूं ये जो एनसीईआरटी है तो एनसीईआरटी का syllabus नाइन टेन तक का ही syllabus इसके अंतर्गत होता है, ठीक है, ये चीज़ें भी ध्यान रखना है। तो फूड देखिए, सबसे पहले फूड या भोजन का है। इसमें plant and animal breeding and selection for quality, quality improvement and management, use of fertilizers और manures, protein <clears throat> protections from pests and diseases और ऑर्गेनाइज ऑर्गेनिक फार्मिंग के से यहाँ पर पूछा जाएगा। अगर आप हिंदी में देखना चाहते हैं, गुणवत्ता सुधार और प्रबंधन के लिए संयंत्र और पशु प्रजनन और चयन, उर्वरकों, खादों का उपयोग, कीटों और बीमारियों से सुरक्षा, जैविक खेती, ये सारे टॉपिक रहेंगे आपके भोजन के अंतर्गत। दूसरा यहाँ पर सामग्री से है, जो मटेरियल से है, तो मैटर, नेचर एंड बिहेवियर, ठीक है, मैटर का पदार्थ की का जो है प्रकृति और उसके व्यवहार के बारे में आपसे पूछेंगे ये। तो इसके अंतर्गत आप देख पाएंगे पदार्थ की परिभाषा, ठीक है, definition of matter, solid liquid, ठीक है, तरल और गैसें और उनकी विशेषताएं। विशेषताओं के अंतर्गत देखिए उनका आकार है, आयतन है, घनत्व है, ठीक है, अवस्था परिवर्तन, पिघलना, गर्मी का अवशोषण कैसे होता है, ठंडे वाष्पीकरण, वाष्पीकरण द्वारा ठंडा करना, संघनन, उच्च बनाने की क्रिया वगैरह, ये सारी चीज़ें तो ये आपको देखने हैं। अब आपको बता दूं ये पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, ठीक है, वीडियो देखो लास्ट में आपको बता दूंगा ये पीडीएफ आप कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर आगे आपको बता दूं नेचर ऑफ मैटर, ठीक है, आपको पदार्थ की प्रकृति के बारे में पढ़ना पड़ेगा, जिसमें तत्व है, यौगिक और मिश्रण है, समांगी और विषमांगी मिश्रण है, कोलाइड्स हैं और निलंबन है, सस्पेंशन, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। पार्टिकल नेचर बेसिक यूनिट्स, अब देखिए यहाँ पर आप कण की प्रकृति के बारे में आपसे पूछा जाएगा, बुनियादी इकाई क्या है, परमाणु और अणु के बारे में, ठीक है, एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स, स्थिर अनुपात का नियम, परमाणु और आणविक द्रव्यमान, ये सारे आपके टॉपिक रहने वाले हैं जो आपको देखने पड़ेंगे, पढ़ने पड़ेंगे। नेक्स्ट है मोल कॉन्सेप्ट, ठीक है, मोल कॉन्सेप्ट में आपने जिसको मोल संकल्पना हिंदी में कहते हैं, Relationship of mole to mass of the particles and numbers, ठीक है, valency, chemical formula of common compounds. तो यहाँ पर कणों और संख्याओं के द्रव्यमान का मोल संबंध है, उनके बीच का मोल संबंध है और वैलेंसी के बारे में पूछा जाएगा। सामान्य यौगिकों का रासायनिक सूत्र जो होते हैं, आपको केमिकल नेम जो होते हैं या केमिकल फॉर्मूले जो होते हैं उसके बारे में थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा। स्ट्रक्चर ऑफ एटम, ठीक है, परमाणु की संरचना, जिसके अंतर्गत इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन आ जाएंगे। आपको आइसोटोप और आइसोबार ये भी देखना पड़ेगा। तो ये syllabus है आपका। नेक्स्ट आप देखिए यहाँ पर जीव जगत से आपसे पूछा जाएगा वर्ल्ड ऑफ द लिविंग, ठीक है, the world of the living. तो आपसे organisation in the living world, सजीव जगत का संगठन हिंदी में कहेंगे आप। तो यहाँ पर बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसके अंतर्गत अगर आप हिंदी में देखेंगे नीचे तो जैविक विविधता हम इसको बोलते हैं या जैव विविधता बोलते हैं। पौधों और जानवरों के बीच जो विविधता पाई जाती है उसके बारे में, वैज्ञानिक नामकरण में जो बुनियादी मुद्दे थे, ठीक है, वो आपको देखने पड़े। बेसिक इश्यूज जो है साइंटिफिक नेमिंग में, वर्गीकरण के आधार, ठीक है, बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, श्रेणियां, समूह का पदानुक्रम है, पौधों के समूह की मुख्य विशेषताएं, ठीक है, जैसे बैक्टीरिया है, थैलोफाइट, ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, इन सभी को आपको तैयार करना है। जानवरों के प्रमुख समूह हैं, इनकी मुख्य विशेषताएं गैर कॉर्डेट्स फाइला तक, ठीक है, और कॉर्डेट्स क्लास तक, यहां तक आपको इनके सैलिएंट फीचर्स भी देखनी पड़ेंगे। आगे बात करेंगे सेल, सेल की। तो सेल के अंतर्गत आप देखिए यहाँ पर कोशिका के बारे में आपसे उसकी, आप जैसे कि आप जानते हैं सेल क्या है, बेसिक यूनिट ऑफ लाइफ है, ठीक है। तो आप देखिए इसके बारे में आपको जीवन की मूल इकाई के रूप में कोशिका किस तरीके से है, बाकी जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं हैं, यूकैरियोट कोशिकाएं हैं, ये आपको देखनी पड़ेंगी। प्रोकैरियोट कोशिकाएं क्या होती हैं भाई, यूकैरियोट कोशिकाएं क्या होती हैं, बहुकोशिक जीव को क्या होते हैं, कोशिका झिल्ली, कोशिका भित्ति, कोशिका अंग, क्लोरोप्लास्ट है, माइक्रो माइटोकॉन्ड्रिया है, वैक्यूल्स हैं, ईआर है, ठीक है, गोल्जी उपकरण है, गोल्जी बॉडीज हैं, और उसके बाद नाभिक है, ठीक है, सॉरी नाभिक यहाँ पर न्यूक्लियस आया तो नाभिक नहीं, इसको केंद्रक आप पढ़ेंगे, ठीक है, केंद्रक है, गुणसूत्र है, मूल संरचना, संख्या वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको सेल के अंतर्गत सेल के टॉपिक में दिए होंगे, जो आपको अपने syllabus को नाइन टेंथ की किताब से, एनसीईआरटी की या अन्य किताबों से आपको तैयार कर लेने हैं। इसके आगे अगर हम बढ़ते हैं तो टिश्यू में आ जाएंगे। टिश्यू का मतलब क्या होता है भाई, टिश्यू का मतलब होता है ऊतक, ठीक है। तो tissue, organs, organ system, organism, तो ऊतक, अंग, अंग प्रणाली और जीव, तो ये सारी चीजें जो है इसके अंतर्गत आपको पढ़नी है। जानवरों और पौधों के ऊतकों की संरचना और उनके कार्य क्या क्या हैं, ठीक है। कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं और ऊतकों का क्या कार्य है, उनका कैसा कैसा समूह है, ठीक है। जानवरों के चार प्रकार, पौधों में विभज्योतिकी और स्थायी ऊतक, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर meristematic and permanent tissue in plants, ये सारी चीजें आपको देखनी है, ठीक है। Four types in animals, animals में भी चार प्रकार के देखने हैं आपको।
ऊतक और टिश्यूज वगैरह, ये सारी चीज़ें। बात करेंगे हेल्थ एंड डिजीज में, तो स्वास्थ्य और रोग में अगर बात करते हैं उसके अंतर्गत आपको स्वास्थ्य रोग के अंतर्गत पढ़ना है स्वास्थ्य और इसकी विफलता, हेल्थ एंड इट्स फेलियर, ठीक है, इसके क्या कारण हैं, क्यों हो रहे हैं, ठीक है, स्वास्थ्य में क्या प्रभाव पड़ रहा है, क्यों हो रहा है, इसके विभिन्न रोगजनक कारक क्या क्या हैं, ये सारी चीज़ें। संक्रामक और गैर संक्रामक रोग, उनके कारण और अभिव्यक्ति, मैंने बोला था फैलने वाली बीमारियां और नहीं फैलने वाली बीमारियां और उनके किस कारण से बीमारियां फैल रही हैं, इसके बारे में आपको सब चीज़ें देखनी पड़ेंगी। आगे बात करेंगे disease caused by microbes, virus, bacteria, protozoans, ठीक है, ये प्रोटोजोआ वगैरह, तो ये सारे जो रोगाणु हैं रोग फैलाने का कार्य करते हैं, जैसे बैक्टीरिया है, वायरस है, प्रोटोजोआ है, तो इनके कारण होने वाले जो रोग हैं और उनकी रोकथाम, उनका उपचार, रोकथाम के सिद्धांत क्या-क्या हैं, और साथ ही साथ जो पल्स पोलियो कार्यक्रम है दोस्तों उसके बारे में डिटेल से देखना है। पल्स पोलियो कार्यक्रम के क्या प्रभाव पड़े हैं और कब से ये शुरू होता है, ठीक है, और, अ, मतलब अभी इस समय भारत में पल्स पोलियो जो पोलियो है इस बीमारी का क्या इस समय आंकड़े हैं और किस तरीके से, ये सारी चीज़ें आपको देखने हैं और इससे संबंधित क्या-क्या कार्यक्रम जो है गवर्नमेंट या अन्य माध्यम से चलाई जाती हैं, ये चीज़ें देखनी है। अब फिजिक्स के अंतर्गत टॉपिक यहाँ पर आ रहा है moving things, people and ideas, गतिशील वस्तुएं, लोग और विचार, ठीक है, इसके बारे में आपको देखना है। इसमें सबसे जो पहली यूनिट दे रखी है फिजिक्स के अंदर और टोटल देखेंगे फोर्थ यूनिट में दिया है मोशन, फोर्स एंड वर्क, यानी कि गति, बल और कार्य के बारे में। तो यहां से आपको देखिए सबसे पहले गति यानी कि मोशन, मोशन का मतलब गति होता है, दूरी और विस्थापन आपको देखना पड़ेगा, ठीक है, डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट। अब देखिए यहाँ पर इसमें वेग आ जाता है, वेलोसिटी सबसे पहले, एक सीधी रेखा के समान और गैर समान गति, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर uniform and non uniform motion along a straight line, ठीक है, एसेलरेशन, समय और वेग, समय वेग समय ग्राफ समान और समान रूप से त्वरित गति के लिए, ठीक है। अगर आप हिंदी से ज़्यादा इंग्लिश में अगर देखेंगे तो और इजी आपको लगेगा, तो मैंने दोनों में दिया है, आपको जिससे समझ आए भाई उससे कर लेना आप। ग्राफिकल विधि के द्वारा गति के समीकरण और गति के समीकरण आपको जो भी गति के सूत्र होते हैं वो आपको पढ़ने पड़ेंगे, ध्यान देना पड़ेगा। समान वृत्ति गति का प्रारंभिक विचार, तो इतनी चीजें आपको इसके अंतर्गत पढ़नी है मोशन के अंदर। अब फोर्स एंड न्यूटन्स लॉ में आ जाएंगे, बल और न्यूटन के नियम, ठीक है। तो न्यूटन के नियम आपको देखने हैं, बल और गति के नियम न्यूटन के क्या क्या न्यूटन ने क्या क्या नियम दिए उसके बारे में, न्यूटन के गति के नियम, ठीक है, जो भी उसके तीन चार नियम हैं वो नियम आपको, शरीर का जड़त्व, ठीक है, जड़त्व का नियम किसे कहते हैं, जड़त्व क्या होता है इसके बारे में, जड़त्व और द्रव्यमान, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर द्रव्यमान, संवेग, बल और त्वरण, संवेग, क्रिया और प्रतिक्रिया, बलों के संरक्षण का प्रारंभिक विचार, ये सारी चीजें जो है आपको किसके अंदर पढ़नी है, फोर्स एंड न्यूटन्स लॉ के अंदर, बल और न्यूटन के नियम, न्यूटन ने जो नियम देते, ठीक है। उसके बाद ग्रेविटेशन में आ जाएंगे आप, गुरुत्वाकर्षण में, ठीक है। गुरुत्वाकर्षण क्या होता है, गुरुत्व का क्या मतलब है, ठीक है, ये सारी चीजें। सबसे पहले आपको गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्व, गुरुत्वाकर्षण का सार्वभौमिक नियम क्या है, यूनिवर्सल लॉ, ठीक है, यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। उसके बाद गुरुत्वाकर्षण, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल, पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण बल है, जो ग्रेविटेशन, अ, फोर्स है, पृ-, पृथ्वी का ग्रेविटी है, उसके बारे में, गुरुत्वाकर्षण के कारण जो त्वरण उत्पन्न होता है वो द्रव्यमान और वजन, निर्बाध गिरावट, फ्री फॉल, ठीक है, mass and weight and free fall, ये सारी चीज़ें आपको गुरुत्वाकर्षण के अंतर्गत देखनी है। उसके बाद फ्लोटेशन में जाएंगे आप, ठीक है। फ्लोटेशन यानी कि फ्लो, फ्लो, फ्लोट करना ना, अ, शांता जिसे कह सकते हैं आप, फ्लोट करना जिसको तैरना मतलब, ठीक है। Thrust and pressure, thrust and pressure है, आर्किमिडीज का सिद्धांत, उछाल जिसको बोलते हैं, ठीक है, फ्लोटेशन, तो उछाल देखेंगे आप यहाँ पर। और उसके बाद जो है देखिए उछाल, उसके बाद सापेक्ष घनत्व का प्रारंभिक विचार, ठीक है, elementary idea of relative density, तो ये आपको फ्लोटेशन के अंदर देखनी है। आर्किमिडीज का सिद्धांत बहुत महत्वपूर्ण है। वर्क एनर्जी एंड पावर, वह वर्क एनर्जी एंड पावर के अंदर का work done by a force, energy, power, kinetic and potential energy, law of conservation of energy, ठीक है। आपको ये सारे ऊर्जा संरक्षण का नियम है, स्थितिज ऊर्जा क्या होती है, गतिज ऊर्जा क्या होती है, बल द्वारा कार्य किया गया, इसके बारे में आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा। नेक्स्ट हम ध्वनि पर चले जाते हैं, साउंड में, ठीक है। साउंड के अंतर्गत आपको क्या-क्या देखना है भाई, ध्वनि के अंतर्गत ध्वनि की प्रकृति और विभिन्न माध्यमों में इसका संचरण, ध्वनि के का नेचर कैसा है, ठीक है, क्या प्रकृति है ध्वनि की, और अलग-अलग माध्यम में जो ध्वनि का संचरण होता है वो किस तरीके से होता है। ध्वनि की गति मनुष्य में सुनने की सीमा है, अल्ट्रासाउंड, ध्वनि का परावर्तन, गूंज और सोनार, ये सारी चीजें आपको क्या करनी है, पढ़नी पड़ेंगी फिजिक्स टॉपिक के अंतर्गत। अगला है structure of the human ear, ठीक है। ह्यूमन ईयर का आपको क्या करना है, इसको पढ़ना है, मानव कान की संरचना, केवल श्रवण पहलू, ठीक है, ऐसा नहीं है कि बाहर से कुछ जो सुनने, क्योंकि ध्वनि की बात हो रही है तो जो सुनने में ह्यूमन का, जो मानव का कान जो, अ, यूज में आता है सुनने के लिए, उस वाले पहलू पर आपको ये चीजें पढ़नी है। अब प्राकृतिक संसाधन में नेचुरल रिसोर्सेज के अंतर्गत हमारा पर्यावरण है, आवर एनवायरनमेंट, तो देखिए इसमें भौतिक संसाधन वायु और जल, मिट्टी के बारे में पढ़ना है, एयर, वाटर और सॉइल। इसमें वायु श्वसन के लिए, वायु दहन के लिए, तापमान को सामान्य करने के लिए वायु की गति और पूरे भारत में वर्षा लाने पर वायु की भूमिका, तो वायु से संबंधित ये सारी चीजें आपको इतनी चीज देखनी पड़ेंगी। अब बात करेंगे जल के लिए, ठीक है, तो जल में आप देखिए वायु है, जल और मृदा प्रदूषण है, वायु, जल और मृदा प्रदूषण, ये तीनों प्र-, प्रदूषण आपको देख लेने। ओजोन परत में छेद और संभावित नुकसान, ये बहुत महत्वपूर्ण है, ओजोन परत से सम-, अ, संबंधित चीजें पढ़ लेना।
Bio geochemical cycle in nature, ठीक है, आप देखते होंगे oxygen cycle, carbon cycle, nitrogen cycle, water cycle, ये इस तरीके से। तो जल चक्र, ऑक्सीजन चक्र, कार्बन चक्र और नाइट्रोजन चक्र, तो इतने चक्र आपको दिए हैं, ये पढ़ने पड़ेंगे। आगे बढ़ेंगे अगर प्रकृति और व्यवहार के बारे में, chemical substances, nature and behaviour, रासायनिक पदार्थ है, उनकी प्रकृति और उनका व्यवहार, तो उसमें आपको जनरल प्रॉपर्टीज इसकी दी हैं, किसके, एसिड बेस एंड सॉल्ट्स के, ठीक है, इसके एसिड बेस एंड सॉल्ट के सामान्य गुण, जनरल प्रॉपर्टीज, ठीक से, इसके उदाहरण, एग्जाम्पल एंड यूजेज, पैमाने, ठीक है, पीएच पैमाने की अवधारणा, कॉन्सेप्ट ऑफ पीएच स्केल, ठीक है, पीएच स्केल क्या है, इसका पूरा कॉन्सेप्ट है। दैनिक जीवन में पीएच का क्या महत्व है दोस्तों, sodium hydroxide, bleaching powder, baking soda, washing soda और प्लास्टर ऑफ पेरिस का उपयोग, ठीक है, इनके क्या-क्या उपयोग हैं, ये सारी चीजें बहुत महत्वपूर्ण हैं, इनको देख लेना इस टॉपिक से, ठीक है। अगर वीडियो आपको लग रहा है दोस्तों हमने मेहनत कर रखी है, इतना पूरा टाइप करके फिर उसको हिंदी में कन्वर्ट करके हमने भी मेहनत कर रखी है आप लोगों के लिए, तो प्लीज़ एक लाइक और कुछ लोगों तक शेयर कर देंगे तो हमारी भी मदद हो जाएगी इससे। चलिए, बाकी और ज़्यादा मेहनत करना चाहते हो तो आपकी वीडियो के नीचे एक थैंक्स लिखा हुआ आ रहा है, उसमें आप अपनी हमें थोड़ा बहुत मदद अपनी तरफ से कर सकते हैं। केमिकल रिएक्शन, अब यहाँ पर केमिकल रिएक्शन में रासायनिक क्रियाएं जो है, रासायनिक अभिक्रियाएं जो है, उसके बारे में आपको रासायनिक समीकरण, ठीक है, किस तरीके से रासायनिक समीकरण बनाए जाते हैं, कौन-कौन सी रासायनिक समीकरणें होती हैं, उनके नाम वगैरह, ठीक है, रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार क्या-क्या हैं, कौन-कौन सी अभिक्रिया होती है। एक तो संयोजन अभिक्रिया होती है, अपघटन अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया, दोहरा विस्थापन अभिक्रिया जिसको द्विविस्थापन अभिक्रिया भी कहते हैं, और अवक्षेपण आप देखेंगे यहाँ पर, ठीक है, उदासीनीकरण, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के घटने या बढ़ने के संदर्भ में ऑक्सीकरण और अपचयन होता है ना, तो वो ऑक्सीकरण और अपचयन की क्रिया जो होती है, ठीक है। बाकी इंग्लिश में भी आपको मैंने यहाँ पर दिया है, oxidation, reduction reaction, precipitation, precipitation reaction, displacement, double displacement वगैरह, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको केमिकल केमिस्ट्री से देखनी है। मेटल एंड नॉन मेटल्स के अंतर्गत आपको काफ़ी चीज़ें पढ़नी है, वो देख लीजिए आप, ठीक है। इसमें धातु और अधातु के जो सामान्य गुण हैं, मेटल एंड नॉन मेटल के सामान्य गुण और प्रतिक्रियाशीलता, श्रृंखला, आयनिक यौगिकों का गठन और गुण, मूल धातु कर्म प्रक्रियाएं और संक्षारण और इसकी रोकथाम, ठीक है, किस तरीके से धातु या धातुओं का संक्षारण होता है, ठीक है, उसको कैसे आप रोकेंगे, और इसके सारी चीज़ें इसमें आपको मेटल एंड नॉन मेटल में देखनी है। उसके बाद कार्बन कंपाउंड में अगर देखें, कार्बनिक यौगिकों में अगर देखेंगे तो कार्बनिक यौगिकों के सह संयोजक बंध है, ठीक है, और कोवैलेंट बॉन्ड है। कार्बन का की बहुमुखी प्रकृति, कार्बन यौगिकों का नामकरण, कार्यात्मक समूह, संतृप्त हाइड्रोकार्बन, असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के बीच अंतर, एथेनॉल और एथेनोइक एसिड केवल गुण और इसके उपयोगों के बारे में आपको पढ़ना है। एथेनॉल और एथेनोइक एसिड में साबुन एंड डिटर्जेंट्स भी पढ़ने हैं आपको, ये इतनी चीज़ें इसके अंदर पढ़नी है। अब पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स में आपको पीरियोडिक टेबल का अध्ययन करना है, आवर्त तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण, आधुनिक आवर्त सारणी और उसके गुणों में पदक्रम वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको देखनी है, उसके गुण वगैरह जो भी है उसका थोड़ा अध्ययन कर लेना। बात करेंगे the world of the living, इसमें एक थोड़ा सा और दे दिया इन्होंने। तो सजीव जगत वर्ल्ड ऑफ लिविंग में आपको जीवन की प्रक्रियाओं में आपके पढ़ना है। जीवित चीजें पौधों और जानवरों में पोषण, श्वसन, परिवहन और उत्सर्जन की मूल अवधारणाएं, ठीक है, इसके अंतर्गत इतनी चीजें आपको देखनी है। नेक्स्ट है आप देखेंगे control and coordination in animal and plants में जंतु और पौधों में नियंत्रण और समन्वय, पौधों में उष्ण कटिबंधी गति, पादप हार्मोन का परिचय, पादप हार्मोन क्या क्या हो से, क्या क्या पादप हार्मोन है, ठीक है, जो नियंत्रण करते विभिन्न उन पर पादपों पर, जंतु में नियंत्रण और उन पर समन्वय, ऐच्छिक अनैच्छिक और प्रतिवर्त क्रिया, तंत्रिका तंत्र, रासायनिक समन्वय, पशु हार्मोन आदि, ये सारी चीजें आपको जो है यहाँ से भी देखनी है। आगे इसमें रिप्रोडक्शन है, जनन है दोस्तों। जनन के अंतर्गत आप reproduction in animal and plants, sexual and asexual. अब देखिए यहाँ पर जंतु में, पादप में, इसमें लैंगिक और अलैंगिक जनन, ठीक है। उसके बाद परिवार नियोजन की आवश्यकता और इसके क्या-क्या उपाय हैं, सुरक्षित सेक्स बनाम एच आई वी एड्स है, बच्चा पैदा करना और महिलाओं का स्वास्थ्य, तो इससे संबंधित भी आपको बहुत चीज़ें देखनी होंगी, अपडेट होना पड़ेगा। आगे हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन की बात करेंगे, जिसमें आनुवांशिकता और विकास की अगर बात करोगे तो उसके अंदर आनुवांशिकता है, जीवन की उत्पत्ति, संक्षिप्त परिचय, विकास की बुनियादी अवधारणाएं, ठीक है, विकास की क्या-क्या बुनियादी अवधारणाएं हैं, ये सभी आपको हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन के बारे में आपको देखना है। चीज़ें कैसे काम करती है, हाउ थिंग्स वर्क, ठीक है। तो यूनिट थ्री में इसमें इफेक्ट्स ऑफ करंट, करंट का क्या प्रभाव होता है, कैसे काम करता है, ये भी फिजिक्स का ही टॉपिक है। अब देखिए यहाँ पर करंट का प्रभाव, विभवांतर और विद्युत धारा, ओम का नियम, प्रतिरोध कारक चिन्ह पर कंडक्टर का प्रतिरोध निर्भर करता है जिन कारक चिन्हों पर, ठीक है। प्रतिरोधों की श्रृंखला, आप दे आपने पढ़ा होगा कि समांतर क्रम होता है प्रतिरोधों का, एक श्रेणी क्रम होता है दूसरा, ठीक है। तो ये आपको इन दोनों का संयोजन कैसे होता है इनके बारे में पढ़ना है, प्रतिरोधों के बारे में। विद्युत धारा का तापीय प्रभाव क्या होता है, इलेक्ट्रिक पावर पी वी आई और आर के बीच संबंध। आगे मैग्नेट्स के अंतर्गत जाएंगे आप तो चुंबक के अंतर्गत इसके चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय रेखाएं, धारावाही तार के कारण क्षेत्र, धारावाही कुंडली या परिनालिका के कारण क्षेत्र, धारावाही चालक पर बल, फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, प्रेरित संभावित अंतर, प्रेरित वर्तमान, फ्लेमिंग का दाएं हाथ का नियम, दिष्ट धारा, प्रत्यावर्ती धारा, एसी की आवृत्ति, डीसी पर एसी का लाभ, घरेलू बिजली के सर्किट वगैरह।
तो ये सारी चीज़ें आपको देखनी है। इंग्लिश में भी ऊपर दिया है और हिंदी में भी हमने यहाँ पर दिया है आप लोगों के लिए। ठीक है साथियों, आगे बात करेंगे प्राकृतिक घटनाएँ। ठीक है, प्राकृतिक घटना में घुमावदार सतहों पर प्रकाश का परावर्तन, घुमावदार अगर सतहें होती हैं, ठीक है, तो कर्व्ड अगर सरफेस होते हैं तो उसमें जो रिफ्लेक्शन होता है लाइट का किस तरीके से होता है। ठीक है, गोली दर्पण जो होते हैं, ठीक है, दर्पण आपने देखे होंगे, गोली दर्पण और उसके उत्तल दर्पण या अवतल दर्पण जिनको बोलता है, बोला जाता है। गोली दर्पणों द्वारा निर्मित प्रतिबिंब, वक्रता केंद्र, मुख्य अक्ष, मुख्य फोकस, फोकस दूरी, दर्पण सूत्र, ठीक है, और व्युत्पत्ति आवश्यक नहीं है, आपको सिर्फ दर, दर्पण सूत्र पढ़ना है और उसका आवर्धन पढ़ना है, यानी कि मैग्निफिकेशन। तो ये सारी चीज़ें फिजिक्स में दर्पण से अंतर्गत हैं। रिफ्लेक्शन, अपवर्तन तथा परावर्तन के नियम, अपवर्तन सूचकांक, ये सारी चीज़ें, गोलाकार लेंस द्वारा प्रकाश का अपवर्तन किस तरीके से होता है, गोली लेंस द्वारा उत्तल लेंस अवतल लेंस आपने पढ़े होंगे, ठीक है, ये उत्तल लेंस और ये अवतल लेंस इस तरीके से इनके द्वारा जो परावर्तन होता है इसके कैसे होता है, लेंस के सूत्र वगैरह, आवर्धन लेंस की शक्ति, ठीक है, उसका मात्रक क्या होता है, क्वेश्चन बहुत बार आता है। मानव आंख में एक लेंस का क्या कार्य होता है, किस तरीके से कार्य करता है लेंस की तरह मानव की आंख, दृष्टि की समस्याएं और उसके क्या क्या उपचार हैं, दूर दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, ये दो, दोष वगैरह सारे, गोलाकार दर्पण और लेंस के क्या क्या अनुप्रयोग हैं, एक प्रिज्म के माध्यम से प्रकाश का अपवर्तन कैसे होता है, प्रैक्टिकल याद आ रहा होगा आपको अपना, प्रकाश का फैलाव, प्रकाश का प्रकीर्णन, दैनिक जीवन में उसके अनुप्रयोग, ये सारी चीजें जो है यहाँ से अपवर्तन से देखनी है, <clears throat> अपवर्तन और परावर्तन से। आगे बात करेंगे प्राकृतिक संसाधन, नेचुरल रिसोर्सेज की। तो साथियों यहाँ पर आप देखिए प्राकृतिक संसाधनों में संरक्षण का संरक्षण, देखिए प्राकृतिक संसाधनों का प्रबंधन कैसे होता है, कैसे करना है वगैरह, प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण और विवेकपूर्ण उसका उपयोग किस तरीके से हो, ये सारी चीजें इसके विभिन्न पहलू, वन और वन्य जीवन, कोयला और पेट्रोलियम संरक्षण, प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण के लिए लोगों की भागीदारी के उदाहरण, ठीक है, तो किस तरीके से इसके संसाधनों में भागीदारी की गई है, क्या हो सकता है, ये सारे प्लान्स आपको पढ़ने हैं। यदि आ, हम नेक्स्ट टॉपिक पर जाएं तो इसमें क्षेत्रीय पर्यावरण की बात करेंगे, बड़े बांध, लाभ और सीमाएं। बड़े बांध अगर बनाते हैं इसके क्या-क्या लाभ होते हैं और इसकी क्या-क्या नुकसान भी हमको देखने पड़ेंगे और इसकी क्या-क्या लिमिटेशंस है, क्या-क्या सीमाएं हैं। यदि विकल्प यदि हो, ठीक है, यदि विकल्प कोई हो तो जल संचयन, प्राकृतिक संसाधन की स्थिरता, ठीक है, जल संचयन के बारे में आपको पढ़ना है और प्राकृतिक संसाधनों की स्थिरता के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। सोर्सेज ऑफ एनर्जी, ऊर्जा के स्रोत, ऊर्जा के विभिन्न रूप, ठीक है, अलग अलग रूप ऊर्जा के, कौन कौन से रूप में ऊर्जा होती है मिलती है आपको। ऊर्जा के पारंपरिक और गैर पारंपरिक स्रोत, जीवाश्म ईंधन है, सौर ऊर्जा है, बायोगैस है, हवा, पानी और ज्वारीय ऊर्जा है, परमाणु ऊर्जा है, नवीकरणीय और गैर नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत क्या क्या है, ठीक है, नवीकरणीय ऊर्जा क्या होती है और गैर नवीकरणीय ऊर्जा क्या होती है, ठीक है, ये सारी चीज़ें और उसके क्या क्या स्रोत हैं। हमारा पर्यावरण से आपको देखना है यहाँ पर, हमारा पर्यावरण, ठीक है, our environment, पारिस्थितिकी तंत्र बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पर्यावरणीय समस्याएं उनके समाधान, बायोडिग्रेडेबल और गैर बायोडिग्रेडेबल पदार्थ ओजोन रिक्तता, ठीक है, सब्सटेंसेस ओजोन डिप्लेशन। तो अब देखिए यहाँ पर ये कुछ पॉइंट है एनवायरनमेंट पर्यावरण से भी यहाँ पर मैंने आपको दे दिए। तो साथियों मैं आपको बता रहा हूँ ये जो syllabus आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण syllabus है, जो मैंने दोनों विद्यार्थियों के लिए जिनको इंग्लिश में समझ आता है, ठीक है, मैंने उनको इंग्लिश भी दे दिया है। अगर जिन लोगों को हिंदी में समझ आता है तो मैंने उन लोगों के लिए हिंदी में भी ये syllabus दे दिया है। तो साथियों दोनों लैंग्वेज मैंने आपके लिए बनाने की कोशिश की है। अगर आपको लगा है कि हमने भी कुछ मेहनत की है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लो और बाकी लोगों तक अगर आप शेयर करेंगे तो इससे हमारी भी मदद होगी, हमारा वीडियो ज़्यादा लोगों तक जाएगा, ठीक है, हमारा काम करना हमको थोड़ा मोटिवेशन मिलेगी साथियों। तो लाइक आप ज़रूर कर लिया करो यार वीडियो को, चैनल को SUBSCRIBE कर लो विभिन्न सामग्री मटेरियल पाने के लिए। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, इस वीडियो में इतना ही। अपनी क्रिया प्रतिक्रिया आपको जरूर दे दिए। धन्यवाद, जय हिंद दोस्तों।